जैसे जी हजूर लोग होते हैं, वो सारे के सारे जो मोदी जी ने एजेंडा दिया उस पे बैठे और उन्होंने मोदी जी की जो संस्तुति थी, मोदी जी की राय थी, मोदी जी ने जो कहा उसको अक्षरशः कहा कि वाह वाह, ये तो बहुत अच्छा है। हर संस्था का चुनाव होता है, सिर्फ एक संस्था छोड़ दो, उसमें कभी चुनाव नहीं हुआ आज तक। आप कहेंगे जी वो कौन सी संस्था है? वो संस्था है जिसका नाम है rss. चुनाव जो है लोकतंत्र की आत्मा है। जनता हर बार अपनी राय देती है, अपना मंतव्य देती है, अपनी ओपिनियन देती है और सरकार को लगातार जो है, आप समझिए क्या जिसे कहते हैं ना नट होता है, वो नट की जो रस्सी होती है उस पर लगातार जो है बैलेंसिंग एक्ट करना पड़ता है।
राम और आप देख रहे हैं Hind Voice. हमारे साथ मौजूद हैं Advocate Ravinder Kumar ji. Sir बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
कुछ लोगों ने हमें मैसेज भेजे हैं कि आप हमारा जो विज्ञापन है स्क्रॉल करके चला लीजिए, तो हम लिस्ट बना रहे हैं, आप लोग भी अपना भेज सकते हैं, हमें WhatsApp कर सकते हैं, जो भी जो बिजनेस करता है जिसको उसको थोड़ा बहुत फायदा मिले। नीचे स्क्रीन पर नंबर है, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर है। सर आज आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या मोदी जी चुनाव में जाएंगे भी या नहीं? उनके जा, ना जाने के पीछे वजह क्या है? चुनाव से दूरी क्यों है? और भारतीय जनता पार्टी में इतनी खलबली क्यों मची हुई है? क्या कुछ ऐसा हो रहा है जो जिससे जनता अनजान है? क्या है पर्दे के पीछे की पूरी कहानी?
एक बड़ी विचित्र स्थिति में भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी फंस गए हैं। अचानक उनको क्राउड फोबिया हो गया है। भीड़ देखते ही उनके हाथ पांव ठंडे हो जाते हैं, जबान लड़खड़ाने लगती है और वो ये भूल जाते हैं कि वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। उनकी पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी है और उनके पूर्ववर्ती जो नेता हैं वो अटल बिहारी वाजपेयी थे। तो मोदी जी की जो स्मृति है वो स्मृति ईरानी के रायबरेली हारने के बाद मैं कहूंगा लोपित हो रही है, खत्म हो रही है, गायब हो रही है। और बोलते बोलते अचानक वो जो है मुद्दे से भटक जाते हैं और उनको जनता को देखकर डर लगने लगा है। डर से लगने लगा है कहीं कोई खड़ा होकर उसमें उनके खिलाफ नारेबाजी ना कर दे, कोई काले झंडे ना दिखा दे, कोई मोदी जी के मैदान को छोड़कर ना भाग जाए। और उनको कई बार ऐसा लगता है कि धीरे धीरे जनता उनके खिलाफ होती जा रही है। तो जो खौफ है, डर है, वो उनके मन में बैठ गया है और इसीलिए वो ऐसी कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह वो चुनावों से दूर रहे। आप उसका एक उदाहरण देख सकते हैं कि अब उन्होंने एक नया शगुफा छेड़ा है। छेड़ा तो खैर पहले ही था, दो साल पहले। तब उन्होंने भूतपूर्व जो राष्ट्रपति थे, जिनका नाम सब लोग जानते हैं, कानपुर से आते थे, उनको रामनाथ कोविड, मैं कोविड मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जो कंगना राणावत है, जब उनसे पूछा गया कि भाई राष्ट्रपति का नाम क्या है, तो उन्होंने कहा था कि हमारा राष्ट्रपति जो है रामनाथ कोविड था।
तो कोविड नहीं, कोविंद उनका नाम है। लेकिन हो सकता है मोदी जी अपनी बातचीत में कंगना से जब भी बात होती हो तो रामनाथ कोविड बोलते हो और मजाक बनाते हो। तो खैर, रामनाथ कोविंद को उन्होंने, कोविंद को उन्होंने, मेरी भी जबान इस चक्कर में खराब हो गई, तो रामनाथ कोविंद को उन्होंने एक समिति का अध्यक्ष बनाया और वो समिति इस बात के लिए थी कि क्या देश में एक देश एक चुनाव का कोई कार्यक्रम बनाया जा सकता है। आप समझ सकते हैं कि जैसे जी हजूर लोग होते हैं, वो सारे के सारे जो मोदी जी ने एजेंडा दिया उस पे बैठे और उन्होंने मोदी जी की जो संस्तुति थी, मोदी जी की राय थी, मोदी जी ने जो कहा उसको अक्षरशः कहा कि वाह वाह, ये तो बहुत अच्छा है। अब रामनाथ कोविंद हो या अमित शाह हो या राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हो, ये सब नवाब के दरबारी हैं। और ये कैसे दरबारी हैं कि एक बार नवाब साहब जो है वो बैंगन की सब्जी खाई उन्होंने, बड़ी अच्छी लगी, तो उन्होंने रसोइये को बुलाकर कहा वाह क्या सब्जी बनाई है, बैंगन की सब्जी खाकर मेरा मन खुश हो गया। तो जो उनके साथ दरबारी बैठा था उसका नाम रामनाथ था, तो उसने कहा वाह जनाब वाह, ये तो वाकई जो है ऐसी सब्जी है, सब्जियों की सरताज है, इसके सर पर देखो क्या हरा ताज है, इसका रंग जो है भगवान कृष्ण से मिलता है, सांवरे जैसी इसकी सूरत है और स्वाद तो इसका ऐसा है जैसे अमृत फल हो। तो जब रसोई ने बात सुनी तो उसे लगा कि नवाब साहब को जो है बैंगन की सब्जी बड़ी अच्छी लगती है, तो रोज बनाई, एक दिन बनाई, दो दिन बनाई, तीन दिन बनाई, सात आठ दिन बाद नवाब साहब जो है सब्जी देखते ही उनको जो है मन में ऐसा लगता था कि ये क्या कसैला मुंह कर दिया ऐसे मेरा। तो उसे रसोइये को बुलाया और डांटा, क्या ये भाई रामनाथ तू जो है हर रोज जो है बैंगन की सब्जी बनाए था, क्या तुम्हें मारेगा? तो जो उनका दरबारी बैठा था उसने, रामनाथ ने, उसका नाम भी रामनाथ था, तो उसने कहा देखो जनाब है ही सब्जी ऐसी काली कलूटी, स्वाद इसका है कसेला और इसके सर पे देखो सींग उगा दिया है, तो कोई खाने वाला एक सब्जी है। तो जो रसोईया था उसे बड़ा गुस्सा आया, उसने कहा रामनाथ तू तो बड़ा अजीब आदमी है, पिछली बार तू कह रहा था कि इतनी अच्छी सब्जी है, जिसको सुनकर मैंने कहा भाई रोज बैंगन की सब्जी बनाऊंगा, आज तू जो है बैंगन की सब्जी की ऐसे आलोचना कर रहा है जैसे सबसे घटिया सब्जी है। तो वो जो कोविद था रामनाथ, उसने कहा कि भाई मैं जो है ना नौकर हूँ नवाब का, बैंगन का नहीं हूँ। नवाब साहब कहेंगे अच्छा तो मैं कहूंगा अच्छा, और नवाब साहब कहेंगे बुरा तो मैं कहूंगा बुरा। तो इस तरह के दरबारियों को मोदी जी ने अपने चारों ओर बैठा रखा। अब आप एक बात समझिए कि ये जो समिति ने रिपोर्ट दी वो कब दी थी? पिछली लोकसभा में। और पिछली लोकसभा में जो समिति की रिपोर्ट है वो एक तरह से खत्म हो गई है। जैसे ही लोकसभा खत्म हुई वो समिति जो मिली मोदी जी को खत्म हो गई। तो उसको झाड़ पहुंच कर लाने के लिए उन्हें कम से कम एक नया नोटिफिकेशन तो निकालना चाहिए था। लेकिन मोदी जी वो तो उस आदमी की तरह है जो कहते हैं कानून क्या होता है, हम कानून से ऊपर हैं।
हम कानून को नहीं मानते। तो खैर, उन्होंने आनन फानन में जो है अपने सारे जो सहयोगी दल हैं, अड़तीस सहयोगी दल हैं, उनकी बैठक नहीं बुलाई। उन्होंने कैबिनेट की बैठक बुलाई और कैबिनेट की बैठक में प्रस्ताव पास कर लिया कि एक देश एक चुनाव होना चाहिए। अब हिंदुस्तान में जो लोग चुनाव को जानते हैं वो देखते हैं हर वक्त चुनाव होते हैं। हर वक्त चुनाव क्यों होते हैं? क्योंकि हमारे यहाँ जो है हर संस्था का चुनाव लोकतंत्र का पहला सिद्धांत। हर संस्था का चुनाव होता है, सिर्फ एक संस्था छोड़ दो, उसमें कभी चुनाव नहीं हुआ आज तक। आप कहेंगे जी वो कौन सी संस्था है? वो संस्था है जिसका नाम है rss. rss में चुनाव की कोई प्रक्रिया नहीं। वो जो है हिटलरशाही की तरह चलती है। वो ऐसे चलती है कि वो कहते हैं कि जो हमारा सर संघ चालक है वो डिक्टेटर है, वो जो कहेगा मानेंगे। वो मूर्ति पूजा की तरह व्यक्ति पूजा में विश्वास रखते हैं। और तीन सिद्धांत हैं फासिज्म के। पहला यह है कि अपने नेता अपने नेता का अनुसरण करो, जो वो कहे उसे सच मानो। दूसरा, नेता से कभी सवाल ना करो। और तीसरा, नेता जो कहे वो करो। तो rss वाले यही करते हैं, कभी उनमें बहस नहीं होती, कभी कोई आदमी आलोचना ही नहीं करता, कभी ये नहीं कहते हैं आओ इस पे डिबेट कर लें, क्योंकि वो कहते हैं सूचना आई है, सोचना बंद कर दो। rss का मूल सिद्धांत है कि रेडियो से ब्रॉडकास्ट हो गया नागपुर से और उसको रिपीट कर लो, टेप रिकॉर्ड कर लो और दोहराते रहो। सरसंघ चालक चाहे झूठ बोले, सही बोले, गलत बोले, और इसीलिए लोग जो है किसी चीज पे बहस नहीं करते। बहस से सबसे ज्यादा डर किसको लगता है? स्वयंसेवकों को। आप देखिए दस साल में जितने भी स्वयंसेवक लोकसभा और राज्यसभा में गए हैं वो बहस नहीं करते। बहस की जगह वो ही ही करते रहेंगे, मखौल उड़ाते रहेंगे, मीम बनाते रहेंगे, WhatsApp देखते रहेंगे। और इसीलिए मोदी जी ने कहा कि चुनाव जो है वो सबसे बड़ा बहस का मुद्दा होता है। पता नहीं होता जनता के मन में क्या आता है। हरियाणा में चुनाव हो रहे हैं, वहां एक कहावत है कि जिसे पिया चाहे वही सुहागन, जिसे पिया चाहे वो सुहागन। पिया कौन है जनता का? चुनाव लोकतंत्र का वो जनता है। जनता जिसे चाहे वो राजा, जनता जिसे चाहे ना हटा दो। अब मोदी जी को बड़ा खटकता है, हर दो महीने बाद भीख मांगने की तरह जाओ जनता के बीच में, उसकी लल्लो पो करो, उसकी जो है मस्केबाजी करो, उसको पटाओ, उसके सामने डींगे हाको, उसके सामने झूठ बोलो, बहुत बड़ा आडंबर खड़ा कर दो और नए नए कपड़े पहनकर करतब दिखाओ। मोदी मीडिया के कहने पर बहुत सारे और भी मोदी जी को तमाशे करने पड़ते हैं। तो मोदी जी इन सब तमाशों से बड़े दुखी हैं। वो कहते हैं सारा सिस्टम जब बंद कर दो, सब चीजें बंद कर दो, कोई चुनाव नहीं होना चाहिए। और बुरा हो देश की जनता का, उसने मोदी जी को अगर 400 सीटें दे दी होती तो अब तक मोदी जी इस बात को जिसे कहते हैं ना, 100 दिन में मुझे कानून बनाना है, 100 दिन में ये करना है, 100 दिन में वो करना है, उनमें पहला एजेंडा था एक देश एक चुनाव का मैं जो सिस्टम है वो लागू कर दूंगा। और उससे क्या होगा, कोई चुनाव नहीं होगा।
चुनाव एक ही दिन होगा। और वो कैसा चुनाव होगा? वो चुनाव ऐसे होगा कि जो ग्राम पंचायतों के चुनाव है वो भी उसी दिन होंगे, नगर पालिकाओं के चुनाव है वो भी उसी दिन होंगे, जिला परिषद के चुनाव वो भी उसी दिन होंगे, राज्यों के चुनाव भी उसी दिन होंगे, जो लोकसभा है उसके चुनाव भी उसी दिन होंगे। एक ही दिन में अपना ढोल पिटारा पीट लो और उसके बाद सबसे ज्यादा सुकून में कौन होगा आप सोच नहीं सकते। सबसे ज्यादा सुकून में होगा इलेक्शन कमीशन। हर वक्त उसे हाथ बांधे, हमेशा मोदी जी की चिरौरी करनी पड़ती है, उनको जिताना पड़ता है, सारी मशीनों में अदला बदली करनी पड़ती है, हेरा फेरी करनी पड़ती है। अगर एक देश एक चुनाव हो जाए तो उनको पांच साल में एक बार में ही अपनी मशीनें इस्तेमाल करनी होंगी और उसके बाद वो जो है आराम से सोएंगे। तो चुनाव जो है लोकतंत्र की आत्मा है। जनता हर बार अपनी राय देती है, अपना मंतव्य देती है, अपनी ओपिनियन देती है और सरकार को लगातार जो है आप समझिए क्या जिसे कहते हैं ना नट होता है, वो नट की जो रस्सी होती है उस पर लगातार जो है बैलेंसिंग एक्ट करना पड़ता है। आपने देखा होगा नट जब चलता है, जो नटनी होती है, तो नटनी के बारे में कहावत है कि नटनी चढ़ी नटनी चढ़ी रस्सी पर तो घूंघट की लाज क्या। तो जब नटनी सामने आ गई तो घूंघट की लाज, उसे तो अपने कर्तव्य दिखाने, अपना बैलेंस साधना है। तो मोदी जी बैलेंस साधना नहीं चाहते, वो तो चाहते हैं कि समतल जमीन पर खड़े हो जाएं और इसीलिए वो चाहते हैं कि एक देश एक चुनाव हो। और उसके लिए वो बहाना क्या बना रहे हैं, कह रहे हैं हमें जनता की गाड़ी कमाई का पैसा बचाना है। अब ये देखिए 2024 का चुनाव हो गया, आज तक ये आंकड़ा नहीं आया कि इस चुनाव में कितना खर्च हुआ। हर बार पहले हमेशा बहस होती थी, लोकसभा का चुनाव हुआ कितना पैसा खर्च हुआ, अमेरिका के राष्ट्रपति से ज्यादा पैसा हिंदुस्तान में खर्च हुआ, अब नहीं आता। चुनाव आयोग ने भी बताया, सरकार ने भी नहीं बताया, जो इकोनॉमिस्ट हैं जो कि कहते हैं जी हम लोकतंत्र में बड़ी आस्था रखते हैं, उन्होंने नहीं बताया। मैं आपको बताता हूँ, इस चुनाव में जो पिछले चुनाव हुए 2024 के, उन चुनावों में लोकसभा के चुनाव में तकरीबन एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए खर्च हुए। तीस हजार करोड़ रुपए तो खर्च हुए इलेक्शन कमीशन के, जो जनता की गाड़ी कमाई है। अस्सी हजार करोड़ रुपए खर्च किए भाजपा ने और दस हजार करोड़ खर्च किए बाकी विपक्ष ने। तो एक तरह से जो चुनाव था वो राजा और रंक के बीच था। एक तरफ हाथी पे मोदी जी सवार हैं, एक तरफ साइकिल पे अखिलेश यादव और जो राहुल गांधी है वो पैदल सवार हैं। लेकिन जो लोकतंत्र की जीत है, लोकतंत्र की जो आस्था है, वो ये है कि रामायण में, रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास ने बड़ी अच्छी बात लिखी। वो पंक्ति मुझे हमेशा याद आती है कि रावण रथी विरथ रघुवीरा। रावण मायावी था, हवाई जहाज में सवार था, विमान में सवार था, रथ पर सवार था। और जो विरथ रघुवीरा, रघुवीर कौन थे? राम। वो कैसे थे? पैदल थे। विरथ माने बिना रथ के। और उन्होंने किसका अंत किया? उस रावण का अंत किया जो विमान में था और रथ पर था।
अब अयोध्या में ही देख लो, पूरा इतिहास जो है दोहरा दिया। भारतीय जनता पार्टी के लल्लू सिंह, जिनके लिए मोदी जी पूरी तरह से लगे हुए थे, भगवान राम क्या उन्होंने मंदिर बनाया, वहां पर उन्होंने किसे हरा दिया? अवधेश सिंह पासी ने। अवधेश पासी ने उसे हटा दिया, हरा दिया। अवधेश पासी कौन है? पासी जनरल सीट पर एक शेड्यूल कास्ट का आदमी जीता और उसने मोदी जी का सारा जो घमंड है वो चूर कर दिया। मोदी जी की हिम्मत नहीं हो रही है उसके बाद कि वो अयोध्या जाएं, अयोध्या का नाम भी लें, राम का नाम भी लें। ये अमित शाह बार बार कहते थे अयोध्या में आसमान की ऊंचाइयों को छूता हुआ राम मंदिर बनेगा और तब सारे विरोधी ध्वस्त हो जाएंगे। आप समझिए, मंदिर अभी बना नहीं, चूने लगा और मंदिर भी ध्वस्त कर दिया इन्होंने और भाजपा भी ध्वस्त हो गई। भाजपा का कोई आदमी नाम नहीं लेता। अमित शाह कहते थे हर राज्य से दो ट्रेन रोज जाएंगी राजधानी से, और कहां जाएंगी? अयोध्या। हर स्टेट से एक हवाई जहाज का प्लेन जाएगा यात्रियों को लेकर और रोज जाएगा, रोज आएगा। 28 हमारे यहाँ जो राज्य हैं और जो 11 जो है यूनियन टेरिटरी है, तो उनतालीस फ्लाइटें रोज जानी थी, रोज आनी थी। आज ये हाल है, अयोध्या में ट्रेनें नहीं जा पा रही, बसें नहीं जा रही, उजाड़ हो गया है, लोग भूखे मर रहे हैं। जिन लोगों को उम्मीद थी राम मंदिर बनेगा, हमारा जीवन संवरेगा, उनके जीवन में आज के दिन खा फाके पड़े हुए हैं, खाने के लाले पड़े हुए हैं। लेकिन मोदी जी कहते हैं कि मैं जो है एक देश एक चुनाव लागू करना चाहता हूं, और उसके लिए उनका लक्ष्य क्या है कि सारे चुनाव टाल दिए जाए। और सारे चुनाव टालकर क्या किया जाए? सारे चुनाव अब दो हज़ार उनतीस में होंगे। दो हज़ार उनतीस का मतलब अब से पांच साल बाद। अभी दो राज्यों के चुनाव हो रहे हैं, एक है हरियाणा और एक है जम्मू कश्मीर। लद्दाख में चुनाव होने नहीं। तो आप देखिए आज के दिन दो राज्यों के चुनाव है, बाकी राज्यों के जो चुनाव हैं, चाहे वो महाराष्ट्र का चुनाव हो, झारखंड का चुनाव हो, दिल्ली का चुनाव हो जो ड्यू है, अगले साल जो है बिहार का चुनाव है, ये सारे चुनाव वो टालना चाहते हैं। और नीतीश कुमार को उन्होंने कहा देख बाबू तेरे चुनाव हो रहे हैं दो हज़ार पच्चीस में, मैं ऐसा जादू चलाऊंगा कि चुनाव दो हज़ार उनतीस में होगा, तब तक तू आराम से ऐश कर। तो नीतीश बाबू ने कहा वाह वाह, ये तो ऐसी बात है, दिल की मुराद पूरी हो। और दूसरे कौन है? दूसरे वो जो है उनके साथ टीडीपी वाले हैं, तेलुगु देशम पार्टी के चंद्रबाबू नायडू, उसको कहा तू भी पांच साल राज्य में। और इसका मतलब क्या होगा? भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में लिखा है कि लोकसभा का चुनाव हर पांच साल में होगा, और ये एक मैंडेट है। और लोकसभा की सीटें जो है पांच सौ बावन सीटें इस समय हैं जिनमें पाँच का चुनाव होता है, बाकी का चुनाव टलता रहता है, होता ही नहीं। तो अब ऐसी हालत में भारतीय जनता पार्टी के सारे लोगों को ये क्या घुट्टी पिला रहे हैं कि भाई चुनाव टाल दो, पाँच साल देश में कोई चुनाव नहीं होगा, नगर निगम का चुनाव नहीं होगा, राज्यसभा का चुनाव नहीं होगा, लोकसभा का चुनाव नहीं होगा, सारे चुनाव बंद कर दो, संस्थाओं के चुनाव भी नहीं होंगे। जो ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी हैं, जो एनजीओ हैं, उनके भी चुनाव नहीं होंगे, क्योंकि चुनाव पे तो रोक लगा दी। तो आप समझिए लोकतंत्र को ये पत्थर तंत्र में बदलना चाहते ये ऐसी है जैसे गंगा को आप जो है बाँध बाँध कर रोक दो, कहो ये बहने की ज़रूरत नहीं है, अब तो तू जो है मोदी जी ने आदेश पास कर दिया, तुम्हें यहीं रहना है, इससे आगे नहीं बढ़ना। तो इस तरह की मंशा मोदी जी की क्या है, लोकतंत्र विरोधी है। और लोकतंत्र विरोधी क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि मोदी जी को जनता पर विश्वास नहीं रहा। जनता, आपने सुना होगा, जनता नेताओं पर अविश्वास करती है, यहाँ उल्टा चल रहा है। सरकार को जनता पे विश्वास नहीं, सरकार को अपने जो चुनाव आयोग है उस पर विश्वास नहीं है, उनको अपने गोदी मीडिया पे विश्वास नहीं है कि लोगों को बहका सकते हैं, फुसला सकते हैं, उनके वोट जो है मुझे दिला सकते हैं। तो मोदी जी इस समय बड़े परेशान हैं, उन्होंने ठान रखा है कि मैं जनता के बीच नहीं जाऊँ। अब वो क्या करते हैं, प्रायोजित जो है लोग बुलाते हैं, दो चार पाँच चार लोग होते हैं, उनमें आधे से ज़्यादा सिक्योरिटी वाले होते हैं, उसके बाद जो उनके rss के लोग हैं वो होते हैं, और मोदी जी को फिर भी जो भाषण देते हैं उसमें कोई मजा नहीं आता। मजा यानी सुनने वाले को भी नहीं आता, क्योंकि मोदी जी को पता है कि मैं जो बोल रहा हूँ इसमें कोई तथ्य नहीं है, कोई सच नहीं है, और जनता को भी पता है ये आदमी जो बोल रहा है झूठ बोल रहा है, ये सिर्फ आंकड़े बता रहा है, ये सच नहीं बोल रहा, और ये आदमी हमें जो बेवकूफ बना रहा है। तो ऐसी हालत में मोदी जी इसलिए एक देश एक चुनाव लाना चाहते हैं ताकि उन्हें जनता के बीच में ना आना। अब आप कहेंगे कि इसके लिए संविधान संशोधन विधेयक लाना पड़ेगा एक अनुच्छेद इक्यासी में, और ऐसा ही संशोधन जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में भी इंदिरा गांधी के समय आया था, जब उन्होंने लोकसभा का समय पांच साल के बढ़ाकर छह साल कर दिया। अब आप कहेंगे कि देश में तो लोकतांत्रिक व्यवस्था है, संसदीय लोकतंत्र है हमारे यहाँ, संसदीय पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। तो तब इंदिरा गांधी ने एक बार कोशिश की थी कि इसे राष्ट्रपति शासन में बदल दिया जाए, तो तब भी और आज भी संविधान सभा में जब इस पे बहस हुई कि देश में राष्ट्रपति प्रणाली होनी चाहिए या देश में जो प्रजातंत्र की संसदीय प्रणाली होनी चाहिए, तब यह तय किया गया कि हमें स्थायित्व तो नहीं चाहिए, हमें वो सरकार चाहिए जो रिस्पॉन्सिबल हो, जो उत्तरदायी हो, जो आपकी हर बात पर रोज विचार करे। ये नहीं कि चार साल के लिए चुने गए ट्रंप की तरह या यानी पुतिन की तरह या शी जिनपिंग की तरह कि भाई अब तो हमारा मतलब ही नहीं। तो वो जनता के बीच में नहीं जाते, वो हिटलर शाही हो जाती है, नादिर शाही हो जाती है, सेना की तरह हो जाता है। लेकिन हमने तय किया कि हम जो है देश में जो राजनीति करेंगे वो ऐसी करेंगे कि 24 घंटे सरकार जनता के दरवाजे खड़ी है। और इसीलिए हमारे प्रधान सेवक जो होते हैं, प्रधानमंत्री हो राष्ट्रपति हो, कहेंगे I am the first public servant of the nation, मैं लोगों का पहला नौकर हूँ। लेकिन ये नौकर नहीं है, ये मालिक बनना चाहते हैं। ये ऐसा मालिक बनना चाहते हैं जिससे कोई नौकर जो है आँख मिलाकर बात ना कर सके, कोई आदमी इनकी जोड़ी पर ना पहुँच सके। इसीलिए मोदी जी की सुरक्षा का खर्चा बढ़ता जा रहा है। 2014 में जब मोदी जी आए थे तब उनकी सुरक्षा का खर्चा था 700 करोड़ रुपए साल का। 700 का मतलब तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, 2 करोड़ रुपए साल का। आज मोदी जी की सुरक्षा का जो खर्चा है वो है 10 करोड़ रोज का। 10 करोड़ रोज खर्च होता है। आप दिल्ली की सड़कों पर मोदी जी गुजर रहे हो तो आप जो है सड़क को भी नहीं देख सकते। आपको कहा जाएगा चूतड़ जो है दिखाओ, मुँह जो है दूसरी तरफ कर लो, और पूरा निपट सन्नाटा, जैसे मोदी जी की जान को सबसे ज्यादा खतरा है। और मोदी जी को क्या लगता है, सड़क पर खड़ा हुआ हर आदमी यमदूत लगता है कि मेरे प्राण हर लेगा, ये मुझ पे कभी भी हमला कर देगा। तो मोदी जी कहते हैं इन सबसे मुझे दूर रखो। और इसीलिए मोदी जी कहते हैं एक देश एक चुनाव कराओ, ताकि चुनाव का झंझट ही खत्म हो, 5 साल बाद देखेंगे क्या होता है। तो मोदी राम जो है, जिनको मैंने कहा है कि उनका 75वां साल अब शुरू हो गया है, काउंटडाउन शुरू हो गया है, 2 दिन कम हो गए हैं, अब उनके राजनीतिक संन्यास में तीन सौ तिरसठ दिन रह गए, रोज एक दिन कम हो रहा है। जैसे रेत गड़ी होती है ना, रेत झर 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 झरती रहती है, ऐसे मोदी जी के दिन कम हो रहे हैं। और मोदी जी के मन में सत्ता से चिपके रहने की लालसा ययाति की तरह हो गई है। ययाति का किस्सा सबको पता है। ययाति को वरदान था, उसने 100 साल तक जो है उसकी उम्र थी, उसे पूरा भोग किया। जब उसका बुढ़ापा आया तो बड़ा घबराया। उसने भगवान से प्रार्थना की, मृत्यु के देवता से प्रार्थना की कि मुझे और लंबी उम्र चाहिए। तो उसने कहा भाई अगर तुम्हें कोई तुम्हारा बेटा अपनी उम्र दे दे तो तुम उससे ले लो। तो उसने सारे बेटों को बुलाया, पूर्व जो उनका बेटा था उसने कहा ठीक है। उसने कहा आप मेरी उम्र ले लो, मैं आपका बुढ़ापा ले लेता हूँ। तो तत्क्षण जो है जो ययाति वो जवान हो गया और जो पुरु है वो बिल्कुल बुढ़ा कांपने लगा। खैर उसने बहुत साल खूब अयाशी की, अयाशी की तो बाद में एक दिन उसे ज्ञान हुआ कि ये तो ऐसी आग है जिसमें जितनी लकड़ी और घी डालोगे उतनी आग भड़केगी, ये खत्म नहीं होगी। तो एक दिन उसे पश्चाताप हुआ कि मेरे बेटे ने तब मेरे लिए त्याग किया है। तो उसने बेटे को कहा कि तू मेरी उम्र वापस कर दे और अपनी उम्र वापस ले ले, क्योंकि मुझे पता चल गया कि भोग से, विषय भोग से, लालच से सत्ता से चिपके रहने से दीमक की तरह ये लालसा खत्म नहीं होती, आग और भड़कती है। तो बेटे का ये त्याग जो है आज भी महाभारत की पुराण की पहली कहानी। अब आप कहेंगे कि मैं इतनी बातें सुनाता हूं हर बार, ये बातें मोदी जी को समझ नहीं आती क्या? तो मैंने पहले भी कहा है मोदी जी को किसी भी चीज में कोई रस नहीं है, उनको रस एक ही चीज में है, वो है सत्ता, कि कैसे मैं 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 करता रहूं। और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी की हालत ये हो गई है कि लोग हरियाणा में उन्हें घुसने नहीं दे रहे, जम्मू कश्मीर में घुसने नहीं दे रहे, हरियाणा में तो कान पकड़ के बाहर निकाल देते हैं, औरतें तक निकाल देती हैं कि आ गया ढेर, इसको बाहर करो। बहुत सारी जगह उनको घुसने नहीं दिया जा रहा। तो भारतीय जनता पार्टी जिसका संबंध जनता से होना चाहिए था, वो जनता से नहीं। अब एक महीने से उनका अभियान चल रहा है जी, हमारा सदस्यता अभियान है। पहले रोज आता था, हमारे 12 करोड़ मिस कॉल मेंबर हो गए लोग मिस कॉल।
बीच में से मेंबरशिप बंद भी तो कर दी थी कि बहुत हो गई, खासकर यूपी।
अरे कोई आ ही नहीं रहा, इनके दफ्तरों में सन्नाटा होता है, नीलबटा सन्नाटा। आप मेरी बात को अगर गलत मान रहे हो तो आप कहीं भी किसी भी इनके कार्यालय में कल चलो, आपको दो आदमी नहीं मिलेंगे।
हम्म।
कई जगह ऑफिस में तो इनके पर्चे ही नहीं है। और ये पहली पार्टी है जो इस बार सदस्यता अभियान में चंदा नहीं ले रही।
हम्म।
खुद इतना पैसा adani ambani ने दे दिया है, वो कहते हैं भाई तू फॉर्म भर ना भर, तू एक रुपया दो रुपया पच्चीस रुपया दे ना दे, हमें तेरे पैसे की जरूरत नहीं है, हमें तेरी शक्ल की भी जरूरत नहीं है, हम तो किराए के लोग बुला लेंगे और adani ambani के जो चैनल है वो हमें दिखा देंगे जी हम, हम तो पता नहीं क्या कर रहे हैं, लेकिन संख्या नहीं बता पा रहे।
हम्म। हम्म।
और चुनाव आयोग इतना बेईमान है, मैंने उसे कई बार चिट्ठी लिखी आरटीआई कि भाई बीजेपी के सदस्यों की संख्या तो बता दो, वो जवाब ही नहीं देता।
हम्म।
वो कहते हैं जी आप सब
तो सर ये one nation one election लागू हो, हो सकता है?
क्या चीज?
One nation one election लागू हो सकता है?
एक कहावत है कि कौओं के कोसने से ढोर नहीं मरते।
जी।
मोदी जी की इच्छा जो है अधूरी इच्छा रहेगी। मोदी जी की बहुत सारी इच्छाएं जो अतृप्त इच्छाएं हैं। जसोदा बहन बता देगी कि ये आदमी किसी काम का नहीं है, यह रणछोड़ देसाई है, ये भाग लेता है, मौके इस पे कभी नहीं टिकता। तो मोदी जी के बारे में आप एक बात समझ लीजिए, वो ख्याल बड़े बड़े बनाते हैं लेकिन वो सारे रेत के महल होते हैं। और जनता का हथौड़ा जब चलता है, आंधी आती है, तो मोदी जी के सारे महल ढह जाते हैं। और जिस तरह मोदी जी ने सोचा 400 सीटें आएंगी, मैं ये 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 करूंगा, जनता ने उनको घाट घाट का पानी पिला दिया है। अब मोदी जी में हिम्मत नहीं है, उनका चेहरा सूखता जा रहा है, आंखें धंसती जा रही हैं, बाल उड़ते जा रहे हैं, वजन कम हो रहा है, धड़कनें बढ़ती जा रही हैं, जवान लड़खड़ा रही है। और मोदी जी जो है जब चलते हैं तो अब शेर की तरह नहीं चलते, वो ऐसे चलते हैं जैसे मजबूरी में कोई उन्हें धकेल रहा हो, और इसलिए वो धरती धकेल सिंह है, नरेंद्र मोदी नहीं है।
बहुत-बहुत शुक्रिया सर और आप सभी का, इतने सारे लोगों का बहुत शुक्रिया। आप हमें रोज़ाना इस वक़्त सुनते हैं और आजकल बहुत सारे कॉल हमें आ रहे हैं और बहुत अच्छे-अच्छे लोग सर आपके बड़े फैन हो गए हैं देश भर में, दुनिया भर में।
जी।
और एक डॉक्टर साहब हैं हमारे, उन्होंने मेरी आँख सूज गई थी, तो गर्ग जी हैं हमारे, उन्होंने मुझे बहुत अच्छी मेडिसिन दी लिख के और वो उससे बहुत जल्दी मुझे आराम मिला। तो थैंक यू डॉक्टर साहब और इतना सपोर्ट करते हैं आप सभी, इतना प्यार करते हैं। तो एक काम कीजिएगा, वीडियो को 10 ग्रुप में शेयर कीजिए, कौन कहाँ से देख रहा है कमेंट कीजिए। कल फिर मुलाकात होगी सर के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। शुक्रिया सर।
नमस्कार।